तो मैं अर्ज कर रहा था कि आज का जो लेक्चर है वो नीयत की अहमियत के हवाले से है। Previously we know about hadith, concept of hadith. In this lecture we will study about the importance of intention. At the end of this lecture we will be able to understand the translation of hadith and its explanation. इस सबक के जो मकासद हैं, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द लेसन, उनमें से पहला है कि नीयत की अहमियत को वाज़े करना। नीयत और Intention, इरादा, इसको अहमियत वाज़े करना। नीयत के मुताबिक अजर को उजागर करना कि जैसी नीयत होगी वैसा ही अजर अता किया जाएगा। नीयतों की इस्लाह पर जोर देना, नीयत की इस्लाह के हवाले से उसकी ताकीद जो की गई है उसको उजागर करना और मोमिन की नीयत और अमल का फ़र्क वाज़े करना। एक है नीयत और एक है उसका अमल, तो उसमें क्या फ़र्क है, कौन सी चीज़ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो तलबा में खुलूस नीयत पैदा करने की कोशिश करना कि इखलास पैदा किया जाए हर काम के अंदर, क्योंकि ये आमाल की बुनियाद होता है। अगर नीयत खालिस है तो अमल का भी फ़ायदा है और अगर नीयत खालिस नहीं तो अमल का भी फ़ायदा नहीं। हदीस पाक आपके सामने मौजूद है। हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, खलीफा सानी, वो कहते हैं कि समिअतु रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। व इन्नमा लिकुल्लि इमराइम मा नवा, और हर शख्स के लिए वही कुछ है जिसकी उसने नीयत की। मा नवा, जिसकी उसने नीयत की।
फमन कानत हिजरत इलल्लाह व रसूलिही, तो जिसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ है, अल्लाह और उसके रसूल की जानिब है, फहिजरतहु इलल्लाह व रसूलिही, तो उसकी हिजरत अल्लाह और उसके रसूल की तरफ ही होगी। वमन कानत हिजरतहु लिदुनिया युसीबुहा, और जिसकी जो हिजरत है वो दुनिया के लिए है कि उसे कमाए, दुनिया को हासिल करे, औ इमरातिन, या किसी औरत के लिए है कि यनकिहुहा, कि उससे वो निकाह करे, फहिजरतहु इला मा हाजरा इलैहि, तो उसकी हिजरत उसी तरफ है जिसकी उसने नियत की या जिसकी तरफ उसने हिजरत की है। तो इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वाज़े की है बात, वो नीयत की अहमियत है कि नीयत कितनी अहमियत की हामिल है। इस हवाले से हम दो तीन चीज़ें जो हैं वो डिस्कस करेंगे जो इस हदीस पाक के बुनियादी निकात के तौर के ऊपर समझे जा सकते हैं। सबसे पहले कि अमल से पहले नीयत की जाती है। कोई भी जो काम करता है, पहले ये समझ लें कि नीयत किस चीज़ को कहते हैं, नीयत से क्या मुराद है। नीयत दिल के इरादे का नाम है। जब कोई भी काम बंदा करता है तो उसका पहले इरादा करता है, Intention होती है, फिर वो अमल करता है। और अगर वो इरादे के बगैर है तो उसको अमल नहीं कहते बल्कि उसको फेल कहते हैं। कोई भी काम जो है वो अगर बगैर इरादे के है तो उसकी वो उसकी बंदे की आदत है, उसके ऊपर कोई अजर सवाब वाली बात नहीं होती। अमल तब बनता है कि जब उसकी नीयत की जाए। तो अमल से पहले क्या होता है? नीयत। और नीयत के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और इरशाद पाक है कि नीयतुल मुमिन खैरुम मिन अमलिही, कि मोमिन की नीयत उसके अमल से बेहतर है। नीयतुल मुमिन खैरुम मिन अमलिही, कि आदमी की, मोमिन की, बंदा मोमिन की नीयत जो है वो उसके अमल से क्या है? बेहतर है। क्यों नीयत उसके अमल से बेहतर है? उसकी चंद एक वजूहात हैं। एक तो ये कि नीयत चूंकि दिल के इरादे का नाम है, तो दिल का इरादा जाहिर नहीं होता जब तक बंदा जुबान पर नहीं लाता या अमल नहीं करता।
वो चूंकि एक खुफिया है, बातनी अमल होता है, उसके अंदर दिखावा नहीं होता, तो जब तक बंदा उसको प्रैक्टिकल नहीं करता उस वक्त तक उसका इल्म नहीं होता। अमल के अंदर चूंकि इजहार होता है, जो भी कोई काम कर रहा होता है नजर आ रहा होता है, तो उसके अंदर एक दिखावा या रिया की कैफियत होती है, दिखावे की एक कैफियत होती है। इस वजह से कहा गया कि नीयत जो है वो बेहतर है अमल से। दूसरा ये कि अगर आदमी नीयत कर लेता है किसी काम की और अच्छे काम की नीयत करता है तो उस नीयत का बंदे को अजर और सवाब मिल जाता है। उस नेक काम के इरादे का उसे क्या मिलता है? अजर मिलता है, सवाब मिलता है। और अगर वो उस नीयत के मुताबिक अमल भी कर लेता है तो फिर उसको दुगना अजर मिल जाता है, एक नीयत करने का और एक उस काम के करने का। फिर अगर उस काम के अंदर एक से जायद नीयतें हैं, ज्यादा नीयतें हैं, मिसाल के तौर पर आदमी मस्जिद में जाने की नीयत करता है तो एक नीयत तो ये है कि मैंने नमाज अदा करनी है, एक नीयत होगी। दूसरी नीयत अगर वो ये साथ कर लेता है कि चूंकि मस्जिद अल्लाह का घर है तो मैं अल्लाह के घर में जा रहा हूं तो बरकत हासिल होगी, तो ये दूसरी नीयत भी उसकी शामिल होगी, इससे उसका जो अजर है वो ज्यादा हो गया। और अगर वो ये भी नीयत कर लेता है कि मैंने मस्जिद में जाते ही एतकाफ की नीयत कर लेनी है, तो इससे तीन नीयतें होंगी, अमल एक ही है लेकिन नीयतें ज्यादा हो गई। और अगर वो साथ ये भी नियत कर लेता है कि मैं तो गुनाहगार हूँ, वहां पर नेक लोग अल्लाह के बंदे आए हुए होते हैं, चलो उनसे मुलाकात होगी, तो नेक लोगों से मिलने की नियत कर लेगा, तो कितनी नियतें होगी? चार। चार नियतें हो गई और अमल एक उसने करना है मस्जिद के अंदर जाने वाला। इसका मतलब ये है कि नियत जितनी ज्यादा कर ली जाएंगी उतना ही फायदा ज्यादा होगा, और अमल ही वो चीज है कि जिससे फिर बाद में आदमी के जो बाकी मामलात हैं वो मुतरत्तब होते हैं। लेकिन नीयत को अमल से बेहतर इस वजह से करार दिया गया है कि ये एक रूह की हैसियत रखती है। अमल वो एक ज़ाहरी अमल है जैसे हमारा जिस्म है, और जो उसके अंदर रूह है वो नजर ना आने वाली चीज है। तो रूह और जिस्म जब मिलते हैं तो फिर इंसान बनता है। तो जो हैसियत रूह की दिल के ये जिस्म के अंदर है, अमल के अंदर जो नीयत है वो हैसियत और मुकाम रखती है। इसलिए कहा गया कि नीयतुल मुमिन खैरुम मिन अमालिही। और दूसरा अमल के अंदर जो है इजहार भी आ जाता है और उसके बाज़ औक़ात जो है वो बंदा दिखावा भी हो जाता है, तो उस वजह से भी कहा गया कि नीयत जो है ये ज़्यादा बेहतर है आदमी के अमल से। अब नीयत की इस्लाह, कि नीयत जितनी सही होगी उतना ही आदमी के लिए फ़ायदा होगा। और उस नीयत के एक तो ये हो गया कि एक अमल की कई नीयतें की जा सकती हैं। दूसरा ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुल्लु अमाल इब्ने आदम युदाअफ, के इब्ने आदम का, आदम अलैहिस्सलाम के की औलाद का जो हर अमल है उसको बढ़ा दिया जाता है, उसका अजर जो है वो कई गुना कर दिया जाता है। अल हसनातो अशरु अमसालिहा, एक नेकी दस नेकियों के बराबर, उसकी दस मिसल उसके बढ़ जाते हैं। एक नेकी की तो दस नेकियों का अजर सवाब। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मुझ पर एक दफा दुरूद शरीफ पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर दस रहमतें नाज़िल फरमाता है। इला सब ए में आते देफिन, उसके सात सौ गुना तक, यानी दस से लेकर सात सौ गुना तक, किसी का सत्तर गुना, किसी का सौ गुना, कुरान पाक के अंदर उसकी भी मिसाल मिलती है, और सात सौ गुना तक उसके अमल को बढ़ा दिया जाता है। दस गुना से लेकर सात सौ गुना तक। ये कौन फरमा रहा है? अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है कि हर इब्ने आदम के अमल को बढ़ा दिया जाता है दस गुना से लेकर सात सौ गुना तक। अब ये जो डिफरेंस है कि एक आदमी एक अमल कर रहा है, उसको एक ही अमल का जो अजर है वो सवाब मिल रहा है, और एक शख्स जो है वो अमल वही कर रहा है लेकिन उसको दस नेकियों का अजर मिल रहा है। एक बंदा कर रहा है तो उसको सत्तर नेकियों का अजर मिल रहा है, दूसरा बंदा कर रहा है तो उसको सात सौ गुना अजर मिल रहा है। ये जो डिफरेंस है उसके स्टेटस के अंदर, उसकी जो उसको जो रिवार्ड मिल रहा है इतना ज्यादा, ये किस बुनियाद के ऊपर? अमल तो एक ही है, बंदा जो है वो कोई अमल करता है, किसी की मदद कर देता है, या मस्जिद में जाके नमाज अदा कर लेता है, या कोई और नेकी वाला अमल कर लेता है, तो सारे वो अमल करते हैं, लेकिन किसी का अजर ज्यादा है, किसी का कम। तो वो उसकी बुनियाद क्या है? खुलूस नीयत है। जितनी उसकी नीयत खालिस है उसके मुताबिक उसके अजर व सवाब के अंदर इजाफा होता चला जाता है। इससे हमें समझ आती है कि हमें नीयत की इस्लाह करनी चाहिए, रखनी चाहिए और इसका लिहाज रखना चाहिए। फिर एक बुजुर्ग का कौल है कि दो अजीब चीजें हैं, एक नीयत और एक तौबा। एक नीयत और दूसरी तौबा। वो कहते हैं कि नीयत जो है ये, इसका कमाल ये है कि ये किसी ऐसी चीज को जो नहीं होती उसको वजूद में ले आती है। नीयत का क्या कमाल है कि जो चीज वजूद में नहीं होती, फिजिकली नहीं होती, उसको वजूद में ले आती है। कि कोई काम करने का जब तक आप इरादा ना करें, आप हाथ उठा के कुछ लिखने का इरादा ना करें, उस वक्त तक वो वजूद में नहीं आएगा जो अभी अल्फाज आप लिखना चाहेंगे। तो नियत करेंगे तो फिर आगे जो है वो अमल भी होगा, इरादा करेंगे तो आगे काम होगा। तो ये जो अदम से वजूद में लाना है ये बड़ा अजीब एक काम है। लिहाजा एक तो नीयत है और दूसरी तौबा। तौबा क्या करती है कि वो जो चीज वजूद में होती है उसको खत्म कर देती है। कि जो गुनाह आदमी कर लेता है, कोई गलती कर लेता है और उसके ऊपर नदामत के साथ तौबा कर लेता है तो वो मिटा दी जाती है, वो खत्म कर दी जाती है। तो ये दो चीजों के बारे में कहा गया कि ये बड़ी अजीब हैं। एक जो चीज वजूद में नहीं होती उसको वजूद में लाने वाली है और दूसरी जो मौजूद होती है उसको खत्म कर देने वाली है। तो इसकी भी ये अहमियत है कि नीयत जो है ये बहुत ज्यादा अहम है और इसका लिहाज रखना चाहिए। अब एक और बात ये है कि किन अमाल में नीयत जो है वो बेहतर होती है। अमाल तीन तरह के होते हैं। एक होते हैं नेक अमाल, अच्छे अमाल, और एक है कि जो बुरे अमाल हैं जिनसे मना किया गया है, और तीसरे हैं मुबाह, जो जायज होते हैं, उनको अच्छा या बुरा नहीं कह सकते, वो जायज हैं। मिसाल के तौर पर जब आदमी नमाज पढ़ता है तो ये क्या है, एक नेक अमल है। और अगर आदमी चोरी करता है, झूठ बोलता है, तो ये क्या है, बुरा अमल है। और खाना खाना ये मुबाह अमल है, ना ये बुरा अमल है ना ही ये बहुत अच्छा अमल है, ये क्या है, जायज है, मुबाह है। सोना, आराम करना मुबाह है, जायज है। तो तीन किस्में हो गई अमाल की, एक नेक अमाल, दूसरे बुरे अमाल, और तीसरे जो जायज हैं और मुबाह हैं। अब नेक अमाल की तो बात हो गई तफसील के साथ कि कोई भी नेक अमल है उसकी बंदा कोशिश करता है और उसके हवाले से नियत कर लेता है अच्छी, तो उसका अजर व सवाब उसे मिल जाता है। क्या बुरा अमल जो आदमी करता है उसकी भी अगर अच्छी नियत कर ले तो क्या उसका भी फायदा होगा?
नहीं। बुरा अमल जो है, जो फी नफ्स ही बुरा है, जिसका अल्लाह ताला ने मना कर दिया है कि आपने झूठ नहीं बोलना, आपने बददयानती नहीं करनी, आपने रिश्वत नहीं लेनी, तो उसका क्या है, चाहे आदमी हजार जो है ना वो उसकी नीयत कर ले कि जी मैं रिश्वत इसलिए ले रहा हूँ कि मस्जिद बनवानी है, मैं चोरी इसलिए कर रहा हूँ गरीबों की मदद करनी है, तो ये नीयत का यहाँ पर कोई फायदा नहीं होगा। बुरे अमाल के अंदर नीयत अच्छी करके बंदा कहे कि जी मैंने इसे, ये अल्लाह ताला की सरीह नाफरमानी है कि अल्लाह ताला ने एक बात को, और याद रखें कि ये जो अमल का अच्छा और बुरा होना है उसकी बुनियाद क्या है, अल्लाह ताला का हुक्म है। बाकी उसकी ज़ाहरी तौर पर जो फ़ायदे या उसके जो हमें हमें बेनिफिट्स मिलते हैं वो एक अलग बात है कि वो हर वो अमल जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है वो हमारे फ़ायदे में है, जिससे मना किया है वो हमारे नुकसान में है। लेकिन उसकी बुनियाद क्या है, हम अगर इस नीयत के साथ ये काम करते हैं कि जी अल्लाह का हुक्म है तो फिर हमें अजर मिलता है। अगर हम इस नीयत से नहीं करते तो फिर वो अमल बेकार होता है। और इसकी मिसाल जो है वो हमें हदीस पाक के अंदर एक एग्जाम्पल मिलती है कि तीन लोग जो हैं उनका जिक्र है कि एक उसमें कारी कुरान है, एक शहीद है, एक सखी है। कुरान की तिलावत करने वाला, कुरान पाक पढ़ना कितना अच्छा अमल है, नेक अमल है, लेकिन आखिरत में जब उसका मामला पेश आएगा तो अल्लाह ताला पूछेगा तो उसे जहन्नम में डाल दिया जाएगा या कहा जाएगा जहन्नम में डाल दो, तो वो कहेगा या अल्लाह मैं तो तेरा कुरान पाक पढ़ता था। और कुरान को पढ़ना कितना ज़्यादा अच्छा अमल है कि एक हरफ पढ़ने की नेकियां दस मिलती हैं। एक हरफ अगर पढ़ता है बंदा, अलिफ लाम मीम, ये तीन हरूफ हो गए तो तीस नेकियां मिल जाती हैं। तो वो बंदा कहेगा कि या बारी ताला मैं तो तुम्हारा कुरान पढ़ता था। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि नहीं, तू कुरान तो पढ़ता था लेकिन तेरी नीयत ये थी कि लोग तुम्हारी तारीफ करें और कहें कि कितना अच्छा कारी है, कितना अच्छा कुरान पढ़ने वाला है। तो दिखावा मकसूद था, इसलिए तुमने वो दिखावा किया, लोगों ने तेरी तारीफ की, बस that's enough, अब हमारे पास इसका कुछ भी अजर व सवाब नहीं है। फिर सखी की बात होगी तो उसको भी कहा जाएगा कि इसको भी जहन्नम में डाल दो, तो वो कहेगा या अल्लाह मैं तो अपना माल जो है वो तेरे रास्ते में खर्च करता था। तो अल्लाह ताला भी फरमाएगा, अल्लाह के फरिश्ते भी फरमाएंगे कि तू झूठ बोल रहा है, तुम्हारा मकसद ये था कि लोग कहें कि ये कितना बड़ा सखी है, तो इस मकसद के लिए तूने सखावत की थी, लिहाजा तुम्हें उसका अजर जो है वो मिल गया दुनिया के अंदर, हमारे पास इसका कुछ भी सिला नहीं है। सखावत एक ऐसा अमल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नत के दरख्तों में से एक दरख्त है जो इसकी ये एक शाख को पकड़ लेता है सखावत को, तो वो दरख्त जो है वो जन्नत के अंदर बंदे को ले जाता है। लेकिन अगर वही दिखावे के लिए इस नीयत के साथ किया गया है कि जिससे लोगों के अंदर शोहरत हासिल करनी है कि लोग कहें क्या बात है जी, बहुत बड़ा सखी है ये, तो वो बेकार हो गया। फिर शहीद कि अपनी जान अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दी, उसके बारे में जब कहा जाएगा तो वो कहेगा या अल्लाह मैंने तो सारा कुछ तेरे लिए कुर्बान कर दिया ताकि अपनी जान भी कुर्बान कर दी, तो अल्लाह पाक फरमाएगा तो मेरे लिए नहीं किया बल्कि ये इसलिए किया था ताकि लोग कहें कि कितना बड़ा बहादुर है, तूने अपनी बहादुरी जाहिर करने के लिए किया था, लोगों को दिखाने के लिए किया था, लोगों ने तुम्हारी तारीफ कर दी, अब हमारे पास इसका कुछ भी अजर नहीं है, तो उसको भी जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। अब कितने अहम काम है, नेकी वाले काम हैं, लेकिन नीयत की खराबी की वजह से, नीयत के इस्लाह ना होने की वजह से वो बेकार हो गए। इससे पता चला कि नीयत जो है वो कितनी अहम है। किसी भी काम में अगर अच्छी नीयत की जाए तो उसका फायदा है, और अगर अच्छी नीयत ना हो तो फिर उसका नुकसान ही नुकसान होता है, उसका कुछ भी फायदा नहीं होता। लिहाजा नीयत जो है वो हमेशा साफ रखनी चाहिए, अच्छी नीयत रखनी चाहिए। अब तीसरी किस्म के जो काम हैं जो मुबाह हैं, आदमी जो है वो अपनी जिंदगी का हर हर लम्हा इबादत के अंदर शुमार कर सकता है, इबादत बना सकता है। बड़ी अहम बात इस हवाले से ये मैं आपको बता रहा हूं कि नीयत इतनी इंपॉर्टेंट है कि हमारी जिंदगी का हर हर लम्हा ये इबादत बन सकता है, अल्लाह ताला की रजा का जरिया बन सकता है। ये किस तरह से कि एक तो दो किस्में तो हो गई ना कि एक वो काम जो जायज हैं और नेकी वाले हैं, दूसरा क्या जो बुरे काम हैं। नेकी वाले कामों की नीयतें आपको बता दी कि अच्छी नीयत के साथ बंदा करेगा तो फायदा होगा, और बुराई वाले कामों की नीयत चाहे अच्छी भी हो वो फायदा नहीं होगा, उससे बंदे को दूर रहना है। तीसरे वो काम है कि जो हम रूटीन में करते रहते हैं, जो मुबाह हैं, खाना है, पीना है, सोना है, जागना है, उठना है, बैठना है, अपने वालिदैन के साथ मिलना है, रिश्तेदारों के साथ मिलना है, अपने दोस्तों के साथ मिलना है, और जिंदगी के रूटीन के जितने काम हैं जो कि मुबाह हैं, जायज हैं, नाजायज और वो नेक काम की बात नहीं कर रहे हैं हम, हम उन कामों की बात कर रहे हैं कि जो अगर आदमी करे तो तब भी ठीक है, ना करे तब भी कोई मसला नहीं है। कोई एक वक्त का खाना छोड़ भी दे तो हमें क्या उसके ऊपर ऑब्जेक्शन हो सकता है? किसी को एतराज है? ठीक है, खुशी के साथ दो टाइम भी अगर ना खाए तो हमें कुछ भी नहीं है, उसको भी कोई जो है ना वो प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, हो सकता है सेहत जो है ना वो उसकी डाउन हो जाए, लेकिन अगर नीयत इन सारे कामों की आदमी सही कर ले और अच्छी नीयत इनके अंदर पैदा कर ले तो यही काम यही काम कि जो एक आम रूटीन के काम है, जो हमने करने ही है, खाना खाना ही है, सोना है, आराम करना है, यूनिवर्सिटी के लिए सफर करना है, वापस जाते हुए भी सफर करना है, उसकी अगर आदमी नीयत मिसाल के तौर पर खाना खाने के हवाले से ही ये कर ले कि मैं खाना इसलिए खाऊंगा ताकि मेरे जिस्म को कुव्वत मिल सके और मैं इसके साथ अपने फ़राइज़ जो अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ किए हुए उनको अदा कर सकूं, तो इसका ये खाना खाना भी इबादत के अंदर शुमार होगा। अगर आदमी ये नियत कर ले कि मैं इसलिए सोने लगा हूं ताकि मैं अपने जिस्म को आराम पहुंचाकर सुबह बर वक्त उठकर अपने फ़राइज़ सही तौर पर अदा कर सकूं, तो उसका ये सोने वाला अमल भी, आराम करने वाला अमल भी नियत की वजह से क्या होगा, अजर व सवाब का बायस हो जाएगा और इबादत के अंदर वो शुमार कर लिया जाएगा। तो अगर हम नियत को, अपनी सही नीयत को, खुलूस नीयत को अपनी ज़िंदगी के इन सारे कामों के अंदर शामिल कर लें और नेकी वाले कामों को जो हुक्म दिया गया वो करें, बुराई वाले कामों से अपने आप को दूर रखें, मुबाह कामों की नीयत की जो है ना वो अहमियत को समझते हुए हम अच्छे इरादे के साथ हर काम करेंगे तो वो हमारी ज़िंदगी का हर हर लम्हा इबादत के अंदर शुमार हो जाएगा।